अस्सलाम वालेकुम, हाजिर हूँ अपने नई वीडियो के साथ। तो आज का हमारा टॉपिक 5.3 प्रॉपर्टीज़ ऑफ लिक्विड का दूसरा टॉपिक Vapour Pressure। इससे पहले हमने जो पहला टॉपिक डिस्कस किया था वो था एवेपोरेशन। एवेपोरेशन क्या होता है बेटा, जो कोई भी हमारे पास मैटर मौजूद है वो लिक्विड स्टेट से कन्वर्ट हो जाता है वेपर में, ठीक है। लिक्विड स्टेट से कन्वर्ट होता है किसमें, वेपर में। तो इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं बेटा, वेपराइजेशन कहते हैं, ठीक है। और इसका एक और प्रोसेस है बेटा, वेपराइजेशन से दोबारा ये जो वेपर है दोबारा कन्वर्ट हो जाए लिक्विड में, वेपर है जो दोबारा कन्वर्ट हो जाए लिक्विड में, तो इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, जो हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था, तो इस प्रोसेस को कहते हैं बेटा कंडेंसेशन, ठीक है। वेपर दोबारा से कन्वर्ट हो जाए लिक्विड स्टेट में, इसको कहते हैं कंडेंसेशन, और लिक्विड कन्वर्ट हो जाए वेपर में, इसको कहते हैं बेटा एवेपोरेशन या वेपराइजेशन, ठीक है, एवेपोरेशन या वेपराइजेशन। तो इनके बारे में कोई पता होना चाहिए। लिक्विड से कन्वर्ट हो वेपर में तो कहेंगे वेपराइजेशन, और वेपर से दोबारा लिक्विड में कन्वर्ट हो जाए तो इसको कहते हैं कंडेंसेशन। तो यहाँ पे इन दोनों का कंसेप्ट होना बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पे एवेपोरेशन और कंडेंसेशन, ठीक है ना, मैं एवेपोरेशन का वर्ड इस्तेमाल नहीं करूँगा, ठीक है। तो वेपराइजेशन और कंडेंसेशन एक साथ हो रही होती हैं, ठीक है, तब जाके हमें पता चलता है कि गैस का Vapour Pressure क्या है, ठीक है, किसी वेपर का Vapour Pressure क्या है। तो ज़रा देख लें यहाँ पे, तो ये हमारे पास बेटा एक कंटेनर है जिसके अंदर लिक्विड मौजूद है, तीनों कंटेनर में लिक्विड मौजूद है, ठीक है। तो अभी इसको इनिशियल स्टेज से शुरू करते हैं, ठीक है। अच्छा, ये जो Vapour Pressure है हमेशा किस में होगा, क्लोज सिस्टम में होगा। Vapour pressure take place in close system because in open system और open surface liquid molecule evaporate and mix up with air. तो हमेशा जो Vapour Pressure जो नोट होगा वो किस में होगा बेटा, क्लोज सिस्टम में होगा। देखिए यहाँ पे क्लोज सिस्टम है, सिस्टम बंद है, सिस्टम क्या है बेटा, बंद है। अगर ये ओपन होगा तो ये ओपन सिस्टम हो गया। अब क्या है बेटा, इसमें से जो वेपर्स निकलेंगे, ठीक है, जो लिक्विड मॉलिक्यूल्स इसमें कन्वर्ट होंगे वेपर्स में, वो एयर के साथ मिक्स हो जाएंगे, तो हम Vapour Pressure अपना नोट नहीं कर सकेंगे। तो हमने क्या लिया बेटा, एक क्लोज सिस्टम लिया है और उसके ऊपर एक मीटर लगाया है जिसके ज़रिए से हम Vapour Pressure को नोट करेंगे। तो इनिशियल स्टेज में क्या होता है, आप जानते हैं कि बेटा वेपर कब बनते हैं, जब टेम्परेचर ज़्यादा होता है, या बल्कि एवेपोरेशन जो है वो हर टेम्परेचर में हो रहा होता है, बस शर्त यह है कि स्लो हो रहा है या तेज़ हो रहा है। तो यहाँ पे जो सरफेस है मॉलिक्यूल मौजूद है, इसकी जो काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा होती है, ठीक है, एवरेज काइनेटिक एनर्जी से, तो ये क्या करते हैं बेटा, वेपराइजेशन करते हैं और ऊपर आ जाते हैं, ठीक है, लिक्विड के ऊपर वाले सरफेस में आ जाते हैं, जो यहाँ मौजूद होते हैं वेपर्स। तो ये आपस में यहाँ पे क्या कर रहे होते हैं बेटा, मोशन कर रहे होते हैं और एक दूसरे से कोलाइड भी कर रहे होते हैं, कोलिजन भी कर रहे होते हैं। लेकिन फिर थोड़े वक्त के बाद क्या होता है बेटा, तो साथ के साथ क्या है, कंडेंसेशन भी शुरू हो जाता है, एवेपोरेशन तो हो ही रहा होता है, लेकिन उसके साथ कंडेशन कंडेंसेशन भी क्या होता है, शुरू हो जाता है। तो कंडेंसेशन क्या है कि वेपर से दोबारा लिक्विड में कन्वर्ट हो जाए। तो सोचें यहाँ पे क्या मौजूद है बेटा, वेपर्स तो मौजूद है, ठीक है, लिक्विड से क्या बन गए, वेपर्स बन गए, ठीक है। ये क्या है बेटा, ये ऊपर आया। अब इसी तरीके से ये जो वेपर्स मौजूद हैं, तो ये वेपर्स कन्वर्ट होकर दोबारा क्या होगा, दोबारा लिक्विड ही बन रहा होगा। ये जो ब्लू ब्लू आपको दिख रहा है, ये नीचे की जानिब जा रहा है। कहाँ जा रहा है बेटा, नीचे की जानिब। क्यों जा रहा है, कंडेंसेशन कर रहा है। समझ में आ रही बात? जितने हैं ये सब क्या है बेटा, वेपर्स हैं, ठीक है। ये नीचे से सरफेस को छोड़कर ऊपर आए, लेकिन साथ के साथ कंडेंसेशन भी हो रहा है। साथ के साथ क्या हो रहा है बेटा, कंडेंसेशन भी हो रहा है। लेकिन एक और बात यह है कि एवेपोरेशन का रेट यानी वेपराइजेशन का रेट ज़्यादा है कंडेंसेशन के रेट से, ठीक है। वेपराइजेशन का रेट ज़्यादा है कंडेंसेशन के रेट से, ठीक है ना। मॉलिक्यूल ज़्यादा वेपराइज हो रहे हैं बनिस्बत कंडेंसेशन के। वेपराइजेशन का मतलब लिक्विड से वेपर बनना ज़्यादा हो रहा है, जबकि कंडेंसेशन क्या है बेटा, वेपर से लिक्विड बनना ये कम हो रहा है, ठीक है। लेकिन फिर थोड़ा देर बाद क्या होता है बेटा, वेपराइजेशन का रेट और कंडेंसेशन का रेट क्या होता है, बिल्कुल बराबर हो जाता है। मिसाल के तौर पे अगर पाँच मॉलिक्यूल, मिसाल के तौर पे, ठीक है ना, अगर पाँच मॉलिक्यूल किसके बेटा, वेपराइजेशन के, ठीक है, और उसी तरीके से पाँच मॉलिक्यूल क्या है बेटा, कंडेंसेशन की तरफ बढ़ रहे हैं, पाँच मॉलिक्यूल वेपराइजेशन हो रहे हैं और हाथ के हाथ पाँच मॉलिक्यूल क्या हो रहे हैं बेटा, कंडेंसेशन भी हो रहे हैं, कंडेंस भी हो रहे हैं, पाँच मॉलिक्यूल वेपराइज हो रहे हैं, पाँच मॉलिक्यूल कंडेंस हो रहे हैं। तो यहाँ पे क्या होगा बेटा, वेपराइजेशन का रेट क्या होगा, इक्वल हो जाएगा कंडेंसेशन के रेट से, ठीक है ना। ये जो वेपर्स के मॉलिक्यूल ऊपर मौजूद हैं, तो जैसे कंडेंस, जैसे और, और वेपर्स निकल लें, जैसे क्या हो रहा है बेटा, और वेपर्स निकल लें, तो मॉलिक्यूल्स आपस में एक दूसरे कोलिजन कर रहे हैं, तो क्या है बेटा, मॉलिक्यूल दोबारा कंडेंस हो जा रहे हैं, ठीक है। वेपराइज हो रहा है, कंडेंस हो रहा है, वेपराइज हो रहा है, कंडेंस हो रहा है, वेपराइज, वेपराइज हो रहा है और कंडेंस हो रहा है, तो दोनों का रेट क्या हो जाता है बेटा, सेम हो जाता है। वेपराइजेशन भी हो रही होती है और कंडेंसेशन भी हो रही होती है। तो ये यहाँ पे क्या होता है बेटा, एक, एक इक्विलिब्रियम एस्टेब्लिश हो जाता है। क्या हो जाता है बेटा, इक्विलिब्रियम, एक मुतवाज़िन कायम हो जाता है, एक बैलेंस कायम हो जाता है। किसके दरमियान, वेपराइजेशन के रेट के दरमियान और कंडेंसेशन के रेट के दरमियान। तो इस तरीके से हम क्या है बेटा, इस मीटर के ज़रिए से हम Vapour Pressure को नोट कर लेंगे। तो यहाँ पे जो वेपर मौजूद है कि ये कितना प्रेशर लगा रही है, तो हर लिक्विड का अलग अलग Vapour Pressure होता है और टेम्परेचर के ऊपर भी डिपेंड करता है Vapour Pressure। तो इसके जो Factors है वो नेक्स्ट स्लाइड में पढ़ेंगे। तो आइए सबसे पहले डेफिनेशन को पढ़ते हैं, फिर बात को समझते हैं। The pressure exerted by vapours, तो यही बात थी, प्रेशर कौन लगाएंगे बेटा, वेपर्स लगाएंगे। The pressure exerted by vapours, pressure किसकी तरफ से लगाया जाएगा, वेपर्स की तरफ से, जो यहाँ पे वेपर्स मौजूद हैं, ठीक है ना। तो वेपर जो यहाँ मौजूद रहेंगे वो यहाँ पे एक फोर्स लगाएंगे, जिसकी वजह से क्या बेटा, मीटर एक रीडिंग शो करेगा, तो हमें Vapour Pressure पता चल जाएगा। समझ में आ रही बात? The pressure exerted by vapours in equilibrium, in equilibrium बोले तो मुतवाजिन, जब बैलेंस हो, क्या वेपराइजेशन रेट और कंडेंसेशन का रेट।
ठीक है, the pressure exerted by vapours in equilibrium with its pure liquid, with its pure liquid. Equilibrium में किस में होगा बेटा? जो वेपर जो है वो इक्विलिब्रियम में होगा अपने उस लिक्विड के साथ। समझ में आ रही बात? एट अ पर्टिकुलर टेम्परेचर, और टेम्परेचर भी होना चाहिए बेटा, कोई ख़ास टेम्परेचर होगा, ठीक है ना। अलग अलग टेम्परेचर पे अलग अलग जो vapour pressure होता है वो नोट होता है। Temperature change, vapour pressure change, temperature change, vapour pressure change. इसको भी हम लोग देखेंगे किस किस टेम्परेचर पे वाटर का vapour pressure क्या होता है। Okay, the pressure exerted by vapours in equilibrium with its pure liquid at a particular temperature is called vapour pressure. तो इसको हम लोग क्या कहते हैं बेटा? Vapour pressure कहते हैं। Vapour pressure को नोट हम इस तरीके से कर सकते हैं, एक क्लोज सिस्टम के ऊपर एक मीटर लगाकर, तो vapour pressure को हम नोट कर सकते हैं, ठीक है। और vapour pressure के मुख्तलिफ फैक्टर भी अवाम असरअंदाज होते हैं, उनको भी डिस्कस करेंगे नेक्स्ट स्लाइड में। इक्विलिब्रियम क्या होता है बेटा? The equilibrium is a state when rate of evaporation या vaporization is equal to the rate of condensation. ठीक है, अभी बताया आपको कि रेट ऑफ एवेपोरेशन या वेपराइजेशन बराबर होगा किसके? रेट ऑफ कंडेंसेशन के। तो उसको हम क्या कहते हैं बेटा? इक्विलिब्रियम कहते हैं। तो ये देखिए फाइनल स्टेज में क्या होता है, वेपराइजेशन का रेट बराबर होता है किसके साथ? कंडेंसेशन के रेट के साथ। तो इसको हम क्या कहते हैं बेटा? इक्विलिब्रियम। तो इस इक्विलिब्रियम पे जो प्रेशर लगाएंगे वेपर्स, तो उसको हम क्या कहते हैं बेटा? Vapour pressure कहते हैं। क्लियर? तो लिक्विड जो है वो कन्वर्ट होता है वेपर में, तो उसको कहते हैं बेटा वेपराइज होना या वेपर या वेपराइजेशन भी कह सकते हैं आप, ठीक है ना। लिक्विड जो कन्वर्ट होंगे बेटा वेपर्स में, तो इसको हम कहेंगे वेपराइजेशन या एवापोरेशन। अब वेपर जो है वो कन्वर्ट हो जाए लिक्विड में, तो इसको हम कहेंगे कंडेंसेशन। क्लियर? पिछले टॉपिक में भी इसको डिस्कस किया है। तो vapour pressure take place in close system, इस बात को डिस्कस करते हुए vapour pressure जो है वो हमेशा क्लोज सिस्टम में ही नोट होगा, क्योंकि ओपन सिस्टम में क्या होगा बेटा, जो भी यहाँ पे क्या है बेटा, जो वेपर्स बन रहे होंगे वो क्या है, यहाँ से एस्केप आउट हो जाएंगे और मिक्स हो जाएंगे एयर में। तो हम कैसे vapour pressure नोट करेंगे? तो vapour pressure को नोट करने के लिए हमारा सिस्टम का क्लोज होना बेहद ज़रूरी है। ओके, तो इस तरीके से तमाम है। इनिशियल पे सिर्फ वेपराइजेशन होती है, फिर उसके थोड़ी देर बाद क्या बेटा वेपराइजेशन का रेट बढ़ जाता है और कंडेंसेशन भी शुरू हो जाती है। लेकिन सबसे ज़्यादा वेपराइजेशन का रेट होगा, कंडेंसेशन का रेट बहुत कम होगा। लेकिन थोड़ी देर बाद वेपराइजेशन और कंडेंसेशन का रेट सेम हो जाता है। ठीक है, इसको आपने अक्सर ऑब्जर्व किया होगा कुकिंग के दरमियान, जब आप कभी पतीली से क्या होता है ढक्कन उठाते हैं तो देखते हैं बहुत सारे जो लिक्विड होते हैं यानी पानी जो वेपर बन के ढक्कन के साथ चिपक जाते हैं तो नीचे गिर रहे होते हैं। कभी आपने टैंक का ढक्कन खोला हो, ठीक है, तो उसमें से क्या होता है, जैसे ही आप टैंक का ढक्कन हटाते हैं तो टैंक के ढक्कन के साथ ही बहुत सारा पानी लगा हुआ होता है। ठीक है, तो क्या होता है बेटा, वो वेपर बन के जाके ऊपर जाके चिपक जाता है और फिर बाद में कंडेंस हो जाता है। तो इस तरीके से तमाम मामलात है। ठीक है, इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे factors affecting the rate of vapour pressure. Okay, तो अब डिस्कस करते हैं Factors Affecting Vapour Pressure। तो वो कौन से अवामिल है जो vapourpressure पर असरअंदाज होते हैं, या तो vapourpressure को कम करते हैं या vapourpressure को घटाते हैं। तो पहला टॉपिक हमारे पास नेचर ऑफ लिक्विड। तो vapourpressure जो डिपेंड करता है वो बेटा नेचर ऑफ लिक्विड पर डिपेंड करता है, ठीक है। हर लिक्विड की अलग अलग सूरत हाल, उनकी मॉलिक्यूल्स में जो अट्रैक्शन होती है, इंटर मॉलिक्यूलर फोर्सेस होती हैं, वो डिफरेंट होती हैं, ठीक है। इसके अलावा हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, ठीक है। तो नेचर ऑफ लिक्विड जैसे ही होगी उस हिसाब से क्या होगा बेटा, vapourpressure होगा, ओके। तो वेजल के ऊपर डिपेंड नहीं करेगा, किसके ऊपर डिपेंड करेगा, नेचर ऑफ लिक्विड्स के ऊपर डिपेंड करेगा। कौन, vapourpressure। तो आइए इसको थोड़ा सा पढ़ते हैं। The vapour pressure depend upon the nature of liquid. अब उसके बाद लिखा हुआ है पोलर लिक्विड। तो पोलर लिक्विड क्या होता है ये आप बखूबी जानते होंगे, ठीक है। पोलर लिक्विड जिसमें पार्शियल पॉजिटिव चार्ज और पार्शियल नेगेटिव चार्ज मौजूद होते हैं, जिसमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस 0.4 से ज़्यादा होता है। तो polar liquid have low vapour pressure। तो पोलर लिक्विड के पास क्या होता है बेटा, vapourpressure लो होता है, ठीक है। तो उनमें पोलैरिटी होती है, पार्शियल पॉजिटिव, उनमें आयनिक कैरेक्टर भी मौजूद होता है। तो पोलर लिक्विड के पास लो vapourpressure होता है, ठीक है। पोलर लिक्विड के पास लो vapourpressure, ठीक। Then non polar, non polar में क्या है बेटा, उनमें पोलैरिटी नहीं पाई जाती, उनमें आयनिक कैरेक्टर मौजूद नहीं होता, ठीक है। अगर आप ये नहीं जानते तो पोलर कोवलेंट बॉन्ड और नॉन पोलर कोवलेंट बॉन्ड को ज़रूर पढ़ें, ठीक है। देन नॉन पोलर लिक्विड, ठीक है, नॉन पोलर में पोलैरिटी नहीं होती, ठीक है। एट सेम टेम्परेचर तो बहुत कम होती है, ठीक है ना, तो उसको हम खातिर में नहीं लाते, ठीक है। At same temperature, same temperature पे पोलर लिक्विड की जो vapourpressure होता है वो लो होता है then non polar. Same temperature, मिसाल 25 डिग्री है पोलर के भी और नॉन पोलर का भी, ठीक है ना, पोलर के भी और नॉन पोलर 25 डिग्री सेंटीग्रेड पे, तो सबसे कम vapourpressure किसका होगा बेटा, पोलर लिक्विड का होगा। क्यों? पोलर लिक्विड के मॉलिक्यूल्स के दरमियान इंटर मॉलिक्यूलर फोर्सेस होती हैं, किसकी वजह से, ये पोलैरिटी की वजह से, पार्शियल पॉजिटिव और पार्शियल नेगेटिव चार्जेस की वजह से मॉलिक्यूल्स मॉलिक्यूल्स के दरमियान क्या है बेटा, पोलैरिटी जनरेट हो जाती है। जैसे कि हमने वाटर में पढ़ा था हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, तो वाटर के मॉलिक्यूल्स के दरमियान कौन सी बॉन्डिंग पाई जाती है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग पाई जाती है। तो वो कौन सी फोर्सेस होती हैं, इंटर मॉलिक्यूलर फोर्सेस होती हैं, ओके। तो पोलर लिक्विड के दरमियान जो है, पोलर लिक्विड में क्या होगा बेटा, लो vapourpressure होगा then non polar liquid at same temperature, at same temperature, ये याद रखिएगा, ठीक है। एमसीक्यू में पूछा जा सकता है आपसे। It is because of strong intermolecular forces. तो स्ट्रॉन्ग इंटरमोलिकुलर फोर्सेस होते हैं किसमें बेटा, पोलर लिक्विड में, ठीक है। इंटरमोलिकुलर लिखा हुआ है, ठीक है। And high boiling point in polar liquid, और इनका जो बॉइलिंग पॉइंट होता है बेटा वो हाई होता है पोलर लिक्विड का, क्योंकि इनके दरमियान इंटरमोलिकुलर फोर्सेस वो स्ट्रॉन्ग है, तो बॉइलिंग पॉइंट भी हाई होगा, तो वो आसानी से अपना सरफेस लीव करके वेपर में कन्वर्ट नहीं होंगे। तो जब ज़्यादा वेपर नहीं बनेंगे तो vapourpressure भी क्या होगा बेटा, कम होगा, ठीक है। अब उसी में नॉन पोलर है तो इसका बॉइलिंग पॉइंट भी क्या होगा आपके पास, कम होगा, तो वेपर भी ज़्यादा बनेगा, तो vapourpressure भी आपके पास ज़्यादा आएगा मीटर में। क्लियर।
तो इसकी एग्जाम्पल है वाटर क्या है बेटा, polar liquid has less vapour pressure, ठीक है, पोलर है वाटर, ठीक है, आप जानते ही हैं। तो इसमें इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस निकाला, हाइड्रोजन और वाटर में आपके पास आएगा ज़्यादा। तो वाटर क्या बेटा एक पोलर लिक्विड है, तो इसका Vapour Pressure क्या होता है, लेस होता है देन अल्कोहल, ठीक है। अल्कोहल क्या है बेटा, एक नॉन पोलर है, ठीक है। तो इनमें क्या है बेटा, इनका Vapour Pressure आपके पास ज़्यादा आएगा, ठीक। तो Vapour Pressure जो डिपेंड करता है नेचर ऑफ लिक्विड पर करता है, ठीक है, इस बात को आप नोट कर लें, ठीक। दूसरा पॉइंट बेटा साइज ऑफ मॉलिक्यूल। तो हर मॉलिक्यूल्स का साइज डिफरेंट डिफरेंट होता है, ठीक है ना। मिसाल तौर पर आप ये देखें सी एच फोर और इसी के मुकाबले आपके पास है सी टू एच सिक्स, तो बताएं इन दोनों में से किस मॉलिक्यूल का साइज़ बड़ा होगा, सी एच फोर का या सी टू एच सिक्स का? तो जाहिर सी बात है सी टू एच सिक्स का साइज़ बड़ा होगा, जबकि सी एच फोर का कम, क्योंकि सी एक है और एच फोर है, यहाँ पे सी दो है, कार्बन दो है और हाइड्रोजन सिक्स है, तो इसका साइज़ ज़्यादा होगा, ठीक है ना। The वेप तो किस पे डिपेंड करेगा बेटा, साइज़ पे डिपेंड करेगा मॉलिक्यूल के। तो जिस मॉलिक्यूल का साइज़ कम होगा उसका Vapour Pressure ज़्यादा होगा, उसमें वेपराइजेशन जल्दी होगी, ठीक है। The vapour pressure is more in small size molecule, the vapour pressure is more in small size molecule. जो स्मॉल साइज के मॉलिक्यूल होंगे वो आसानी से वेपर में कन्वर्ट हो जाएंगे, because small size molecules evaporate easily and exert more vapour pressure. Okay, तो स्मॉल साइज मॉलिक्यूल क्या है बेटा, ज़्यादा Vapour Pressure करेंगे, लगाएंगे और जल्द से जल्द एवेपोरेट हो जाता है। तो इसकी एग्जाम्पल है हमारे पास हेक्सेन, ये एक हमारे पास एक और केमिकल है, ठीक है, एक और कंपाउंड जिसका फॉर्मूला है सी सिक्स एच फोर्टीन। क्या है बेटा, सी सिक्स एच फोर्टीन, इसका नाम है हेक्सेन। हेक्सेन क्यों कहते हैं बेटा, कार्बन छः है तो इस वजह से इसका नाम हेक्सेन है। इसके अलावा C ten H twenty two, इसको डिकेन कहते हैं, क्यों कहते हैं बेटा, कार्बन टेन है, इसमें कार्बन सिक्स है, इसको हेक्सेन कहते हैं। हो सकता है आपको इसको समझने में दुश्वारी का सामना हो, ठीक है, लेकिन ये क्या है बेटा, हेक्सेन। तो हेक्सेन में देखिए कार्बन छः है, हाइड्रोजन फोर्टीन है, तो इसका साइज क्या होगा बेटा, has a small size molecule as compare to decane, ठीक है। डिकेन के क्या, क्या कार्बन कितने हैं, C ten H two H twenty two, okay. तो due to this hexane evaporate easily, hexane जो है वो एवेपोरेट इजीली होगा, ज़्यादा एवेपोरेट होगा, तो हेक्सेन का Vapour Pressure भी ज़्यादा आएगा मीटर में डिकेन के मुकाबले में। क्लियर। तो किसके ऊपर डिपेंड करता है बेटा, साइज ऑफ मॉलिक्यूल के ऊपर Vapour Pressure डिपेंड करता है। ये बात याद रखिए, जो Vapour Pressure नोट करेंगे वो हमेशा क्लोज कंटेनर में होगा, ठीक। टेम्परेचर पे भी डिपेंड करता है, अगर टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो Vapour Pressure भी ज़्यादा होगा, ठीक है। The vapour pressure increases with increase in temperature, तो vapour pressure increases with increase in temperature, जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा Vapour Pressure भी इंक्रीज होगा। तो क्या होता है भाई, the average K E of molecule, the average kinetic energy of molecule increases with increase in temperature. जो average, average kinetic energy of molecules है वो भी बढ़ेगा जब आप टेम्परेचर बढ़ाएंगे, ऐसा ही होता है, ठीक है ना। तो which causes increase in vapour pressure, okay, तो इसकी वजह से Vapour Pressure के जो रेट है वो भी बढ़ जाएगा।
For example vapour pressure of water at zero degree centigrade पे क्या होता है बेटा, 4.58 मिलीमीटर ऑफ मरकरी, ठीक है। सोचिए इसके अंदर लिक्विड है, ठीक है, ये ऊपर यहाँ पे मीटर लगा हुआ होता है, ठीक है। तो ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे, ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड जो Vapour Pressure होगा बेटा वो कम होगा, ठीक है ना, 4.58 मिलीमीटर ऑफ मरकरी। ये क्या है बेटा, प्रेशर की यूनिट है। तो Vapour Pressure को आप प्रेशर को नापते हैं किससे, प्रेशर की यूनिट मिलीमीटर ऑफ मरकरी। इसके अलावा भी और भी प्रेशर की यूनिट है बेटा, टॉर है, ठीक है, मिलीमीटर ऑफ, अ, मरकरी जिसको एच जी कहते हैं। इसके अलावा न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, ये तमाम इसकी यूनिट्स हैं, और भी यूनिट्स मौजूद हैं, ठीक है ना। वाइल एट 100 डिग्री सेंटीग्रेड, और उसी के मुकाबले 100 डिग्री सेंटीग्रेड है Vapour Pressure कितना होगा, it increases up to 760 millimetre of H G. कितने बेटा, 760 मिलीमीटर ऑफ एच जी, ठीक है ना। तो 100 डिग्री सेंटीग्रेड में क्या Vapour Pressure क्या होगा आपका, बढ़ जाएगा, क्लियर। तो यहाँ पे जो वेपर होंगे वो बहुत ज़्यादा तादाद में बढ़ जाएंगे बनिस्बत 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे। तो इस तरीके से क्या होता है, जो Vapour Pressure का टॉपिक है वो ख़त्म होता है। तो उम्मीद करते हैं ये आपको बातें समझ में आ गई होगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा, अल्लाह हाफिज़।